Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Net Avenue Technologies Limited है जिस आईपीओ के हम लोग आज के इस वीडियो में अलॉटमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। इसका अलॉटमेंट कब, कहां और कितने बजे किया जाएगा, चांसेस कितना परसेंट अलॉटमेंट होने का और जीएमपी कितना चल रहा है, लिस्टिंग कितना मिलेगा, इन सभी पॉइंट्स हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, जैसा कि देख सकते हैं आईपीओ जो है फोर दिसंबर को क्लोज हुआ था और मैं वीडियो को बना रहा हूँ पाँच दिसंबर को। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं पाँच दिसंबर चल रहा है और आज के दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ अराउंड चार बजकर चालीस मिनट में मॉर्निंग में। और इस आईपीओ का जो अलॉटमेंट हो सकता है गाइस, अगर देखिए ये एक्सेप्शनल है, दो केसेस में हो सकते हैं। या तो देखिए टी प्लस थ्री टाइमलाइन को अगर फॉलो करती है, मतलब three plus T plus three timeline पे ये लिस्टेड होती है स्टॉक सिर्फ आईपीओ, तो गाइस ये आईपीओ का अलॉटमेंट आज के दिन पाँच दिसंबर को आ सकता है। लेकिन अगर ये आईपीओ टी प्लस फोर टाइमलाइन को फॉलो करती है, मतलब टी प्लस फोर टाइमलाइन पे लिस्टेड होती है, तो इसका अलॉटमेंट कल के दिन आ सकता है। तो अब डिपेंड करता है कि कंपनी का जो आईपीओ है ये इसका अलॉटमेंट कब आता है, लेकिन चांसेस है कि आज के इवनिंग मतलब लेट नाइट तक इस आईपीओ का अलॉटमेंट आ सकता है। मतलब ये कह सकते हैं तीन दिसंबर को इस आईपीओ के अलॉटमेंट आ सकते हैं। बहुत ज़्यादा चांसेस है आज के दिन नाइन्टी परसेंट चांसेस अलॉटमेंट आने का, क्योंकि गाइस अभी जितना तर अगर देखा जाए रिसेंटली जितने भी आईपीओ आ रहे हैं, चाहे वो मेन लाइन हो या फिर सेमी कैटेगरी का आईपीओ हो, सभी आईपीओ टी प्लस थ्री टाइमलाइन को फॉलो करके क्लोजिंग के एक दिन बाद इसके अलॉटमेंट आ रहे हैं। जितने भी आईपीओ अभी लॉन्च कर रहे हैं उन सभी आईपीओ की मैं बात कर रहा हूँ। और इसका जो रजिस्ट्रार है बिग शेयर सर्विसेज, जो कि इस रजिस्ट्रार पे जितने भी आईपीओ आ रहे हैं गाइस सभी टी प्लस वन टाइमलाइन पे इसके अलॉटमेंट किए जा रहे हैं, मतलब टी प्लस थ्री टाइमलाइन पे लिस्टेड हो रही है। इसके अलॉटमेंट का आप दो तरह से चेक कर सकते हैं, या तो B S C B big share services private limited या तो एन एस ई, क्योंकि एन एस ई के एस प्लेटफॉर्म पर लिस्टेड हो रहा है, तो आप एन एस ई पे भी चेक कर सकते हैं और बिग शेयर पे भी चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे, पहले बिग शेयर पे लेके चलते हैं जो कि ओपन हो चुका है, लिंक प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। और अगर हम देखिए स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आ रहा है कंपनी सिलेक्शन का, जिसमें वो कंपनी सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आ रहा है। इसको क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आपको कंपनी सिलेक्ट करना पड़ेगा। अभी शो नहीं कर रहा, रीजन क्या, मैं मॉर्निंग में वीडियो बना रहा हूँ चार बजकर चालीस मिनट और ये वीडियो अराउंड सेवन थर्टी या सेवन फोर्टी के आसपास ये वीडियो अपलोड किया जाएगा मॉर्निंग में। और आपको अलॉटमेंट जो है या तो आज इवनिंग में या तो कल मॉर्निंग में आपको अलॉटमेंट आ सकते हैं। तो जब भी अलॉटमेंट आएगा उसको, उसको आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको शो कर जाएगा। डेमो के लिए मैं दीपक केमकेक्स लिमिटेड जो कि इससे रिसेंटली आईपीओ का अलॉटमेंट आया है, इसको क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको सिलेक्शन टाइप में आना होगा, क्लिक कीजिएगा तो इसमें तीन ऑप्शन है आपको। फर्स्ट है एप्लीकेशन नंबर या सी ए एफ नंबर, सेकंड है बेनिफिशियरी आईडी और थर्ड है पैन नंबर। तो अगर आप एप्लीकेशन नंबर या सी एफ नंबर सेलेक्ट करते हैं गाइस तो आपका जो एप्लीकेशन नंबर होगा वो आप यहाँ पे आप फिल कीजिएगा। अगर आप बेनिफिशियरी आईडी सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे सिलेक्शन टाइप में जाना होगा, यहाँ पे सिलेक्ट पे। और अगर आपका बेनिफिशियरी मतलब डिपॉजिटरी अगर आपका एन एस डी एल है तो आपको एन एस डी एल क्लिक करना होगा और एन एस डी एल के जो आईडी है वो फिल करना होगा। अगर बेनिफिशियरी आईडी आपका बेनिफिशियरी मतलब कि जो है अगर सी डी एस एल लगा है तो आपको सी डी एस एल पे क्लिक करना होगा और सी डी एस एल का जो नंबर है वो फिल करना होगा। थर्ड ऑप्शन है पैन नंबर। अगर आप इसको क्लिक करके पैन नंबर सेलेक्ट करते हैं आपका जो टेन डिजिट का पैन नंबर होगा फिल कीजिएगा और इमेज में जो नंबर आपको शो करेगा वही आपको कैप्चा में फिल करना है और सर्च पे क्लिक करना है तो आपको आईपीओ का अलॉटमेंट शो कर जाएगा।
दूसरा तरीका है NSE। तो हम लोग NSE का भी चलते हैं, इसमें कैसे चेक करना और उसके लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा आपको। यहाँ पे और टॉप में ही हेडलाइन शो कर रहा है verify IPO BD allotment details. आपको सिंपली स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है click here to log in, इसको क्लिक कीजिएगा तो आप लॉगिन पेज पे आइए, जहाँ पे आपको लॉगिन करने के लिए ऑप्शन दिया गया है। मतलब यहाँ पे आपको लॉगिन करना पड़ेगा पहले यूजर नेम और पासवर्ड से। मतलब अगर आपके पास अकाउंट है गाइस, NSE का अकाउंट, डीमैट अकाउंट नहीं, NSE का अकाउंट अगर आपके पास है तो आप यहाँ पे यूजर नेम और पासवर्ड, जो कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये यूजर नेम और पासवर्ड फिल करके आप लॉगिन यहाँ पे कर सकते हैं। अगर अकाउंट नहीं है तो आप यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करके अकाउंट क्रिएट कीजिए। और अगर आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो फॉरवर्ड पासवर्ड में जाके आपको यहाँ पे पासवर्ड को रिसेट करना पड़ेगा। उसके बाद लॉगिन कीजिएगा तो आपको आईपीओ का अलॉटमेंट शो कर जाएगा, हुआ है या फिर नहीं। देखिए अब इसका चांसेस कितना परसेंट है तो डिपेंड करता है रिजर्वेशन सब्सक्रिप्शन पे। 18.96% का ऑफर दिया गया है QIB को, अदर्स को 14.33% का HNI को और रिटेल को 33.29% का ऑफर दिया गया है। वहीं अगर हम सब्सक्रिप्शन की बात करें तो इसके जो सब्सक्रिप्शन हुआ है 61.99 टाइम्स का, जो कि QIB में चांसेस एक से डेढ़ परसेंट का है, लेकिन HNI में बहुत रेयर चांसेस, क्योंकि 616.25 टाइम का सब्सक्रिप्शन है। रिटेल में भी 721.89 टाइम का सब्सक्रिप्शन है, जो कि 0.01% से भी लेस चांसेस है अलॉटमेंट होने का। टोटल 511 टाइम का सब्सक्रिप्शन होगा। जिनको भी आईपीओ अलॉटमेंट, देखिए आईपीओ का अलॉटमेंट होने के चांसेस बहुत रेयर है, लेकिन जिनको भी अलॉटमेंट होगा इस बहुत ज़्यादा लकी होंगे, क्योंकि 18 का तो प्राइस बैंड है, अपर प्राइस बैंड 11 रुपीज़ का GMP चल रहा है, 29 पे लिस्टिंग हो सकती है और 61% की प्रॉफिट मिल सकता है, मतलब कि लिस्टिंग गेन बहुत ही स्ट्रॉन्ग दे सकती है। इसके प्रोमोटर होल्डिंग अगर देखिएगा तो आफ्टर मतलब पोस्ट इशू जो है, पोस्ट आईपीओ 33.28% की होल्डिंग देखने को मिलेगी और एंकर इन्वेस्टर से 2.91 करोड़ का फंड रेज कर चुका है। यहाँ पे इसका देखिए जिनको अलॉटमेंट नहीं होगा उनके रिफंड्स कब तक आएंगे, तो देखिए इनके जो रिफंड्स होते हैं ना, ये आपका जब अलॉटमेंट नहीं होगा तो नेक्स्ट डे आपका रिफंड जैसे रिलीज कर देता है, मतलब जिस दिन इसका अलॉटमेंट होता है ना उसके नेक्स्ट डे रिलीज किया जाता है रिफंड्स को। तो अगर ये आईपीओ का अलॉटमेंट पाँच सितंबर, पाँच सॉरी पाँच दिसंबर को आता है तो आपको छः दिसंबर को इसके रिफंड जो है सो इनिशिएट कर दिए जाएंगे। अगर इसका अलॉटमेंट छः दिसंबर को आता है तो इसका रिफंड जो है सात दिसंबर को इनिशिएट किया जाएगा। और इसका लिस्टिंग उसी तरह होगा, मतलब कि टी प्लस वन टाइम लाइन में इसका अलॉटमेंट होगा या टी प्लस टू टाइम में टाइम लाइन में, तो उसके प्लस टू ऐड करके, मतलब कि प्लस टू और ट्रेडिंग डेज को ऐड करके इसका लिस्टिंग होगा। मतलब कि अगर ये पाँच को अलॉटमेंट आता है तो सेवन दिसंबर को जो है सो लिस्टिंग होगा, और अगर ये सिक्स दिसंबर को अलॉटमेंट आता है तो गाइस इसका जो लिस्टिंग होगा सेवन एट दिसंबर को लिस्टिंग होगा। और अगर जिनको भी अलॉटमेंट होगा बहुत लकी होंगे, जिनको नहीं होगा वो बहुत ज़्यादा अनलकी होंगे। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.